Hello friend, welcome to online free study. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो हम देखने वाले हैं जनवरी से लेकर अक्टूबर 2021 का Current Affairs, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके आरआरबी, एसएससी, बैंक और जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उन सभी के एग्ज़ाम्स के लिए। ओके, तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं। आई थिंक सब लोग जितने भी स्टूडेंट हैं वो सिलेक्शन पाना चाहते हैं और अच्छा स्कोर करना चाहते हैं। ओके, तो इस वीडियो में हम बहुत अच्छे क्वेश्चन करने वाले हैं। ओके, और यहाँ पर मैं बता दूँ आप लोगों के लिए कि यह वीडियो बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद बनी है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि मैं एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, दस क्वेश्चन डालने वाला हूँ। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन डालने वाला हूँ जो आपके एग्ज़ाम में आपके लिए हेल्प करेंगे, आपके जो है आने वाले जितने भी एग्ज़ाम हैं उनके लिए भी। ओके, चलें स्टार्ट करेंगे वीडियो को। यहाँ पर आपको टेलीग्राम पर pdf मिल जाएगी और इस pdf के अलावा बहुत सारी सी वीडियोस या pdf मिलेंगी या फिर मटेरियल मिल जाएगा जो आपको प्रिपरेशन करने के लिए हेल्प करेगा। चलें आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन देखने वाले हैं इस वीडियो का। ओके, तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है, हाल ही में खबरों में रहा सहायक एनजी क्या है, बताना है आपको सहायक एनजी एक्चुअल में क्या है। मैं ऑप्शन नहीं पढ़ने वाला हूँ क्योंकि मैं ऑप्शन पढ़ूंगा बहुत ज़्यादा जो है टाइम लग जाएगा। ओके, और आप लोगों के लिए वीडियो बड़ी बन जाएगी। तो आप ऑप्शन पढ़िए, कमेंट करिए, क्वेश्चन आंसर बताइए क्या होने वाला है। ओके, प्रैक्टिस करेंगे और वीडियो के साथ साथ मुझे कमेंट करते जाएंगे। ओके, इसका जो आंसर आएगा वो आएगा सी, ईयर ड्रॉप करने योग्य कंटेनर होगा। ओके, ईयर ड्रॉप करने योग्य कंटेनर है एक क्या, सहायक एनजी। ओके, अब इसके बारे में जानते हैं, डीआरडीओ की बात कर रहे हैं। ओके, भारतीय नौसेना के साथ रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, ओके, डिफेंस ओके जो ऑर्गेनाइजेशन है उसने एक सहायक एनजी की सफलता ओके सफल परीक्षण किया है। इसे दो डीआरडीओ प्रयोगशालाओं और निजी कंपनी जिसका नाम है अवेंटल, क्या है, अवेंटल द्वारा डिजाइन और विकसित किया गया है। अगला है, मध्य एशिया देश ने हाल ही में मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है। तो ऐसा कौन सा देश है जिसने मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है? मध्य एशिया का देश है। तो यहाँ पर जो आंसर आने वाला है वो होगा ओके कजाकिस्तान। क्या होगा? Kazakhstan is correct answer. तो कजाकिस्तान की जो आपसे कैपिटल पूछ जा सकती है तो आप बोलेंगे नूर सुल्तान। इसकी करेंसी है रुबेल। प्रेसिडेंट जो है अभी इसके वो होंगे कशिम जोमाट ओके टोकेक टोकेव, इस प्रकार का नाम है भैया। आप कसिम करके याद रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं, जोमाट भी याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने किसानों की आय को बढ़ावा देने के लिए किसान किसान कल्याण मिशन शुरू किया है? तो किसान कल्याण मिशन किस राज्य ने शुरू किया है या स्टार्ट किया है? तो यह किया है उत्तर प्रदेश ने।
अगला है लद्दाख की भूमि और संस्कृति के संरक्षण के लिए पैनल के प्रमुख कौन है, यानी कि इस पैनल के प्रमुख कौन है जिसकी संस्कृति यानी लद्दाख की संस्कृति और इसका संरक्षण जो है इसका कर रहे हैं, उसकी जो पैनल के प्रमुख आपको बताना है, तो इसके प्रमुख होंगे जी किशन रेड्डी। अगला क्वेश्चन, बसवेश्वर किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से प्रसिद्ध राजनेता संत हैं? आपको बताना एक नाम दिया है, ओके, बसवेश्वर जो है किस राज्य से ओके संबंधित हैं या राजनीतिक संत हैं। ओके, तो यहाँ पर आएगा option D Karnataka is correct answer. Okay, तो यहाँ पर इनके बारे में सारी चीज़ें लिखी हैं, तो ये आप पढ़ सकते हैं, ध्यान रखेंगे। आ, बस ओके, आ, बसवेश्वर जो क्या जो ये बसवेश्वर भी कहता है, बसवन्ना को भी बसवेश्वर भी कहा जाता है। ओके, कल्याण ओके कल्याणी चालुक्य वंश के शासनकाल के दौरान बारहवीं शताब्दी के एक राजनेता लिंग संत थे। ओके, याद रखेंगे, और उन्हें कर्नाटक के लिंगायत समुदाय का एक प्रसिद्ध प्रतीक माना जाता है। हाल ही में कर्नाटक के मुख्यमंत्री येदियुरप्पा ने ओके वसवा वस आ, बसवा कल्याण में 500 करोड़ रुपए की परियोजना जिसका नाम है न्यू अनुभव मंडप का आधारशिला रखी है। इसे ओके इसे वह स्थान माना जाता है जहाँ पर दार्शनिक रहते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है धौली ओके धिया दी लोहड़ी ओके धिया दी लोहड़ी और वसेरा किस भारतीय राज्य की हाल ही में शुरू की गई एक परियोजना या योजना है? ओके, कमेंट करेंगे। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आंसर आएगा भैया B, Punjab is correct answer. Okay, तो पंजाब के आपको करंट जो है आपको आ, के सीएम है, आपको याद रखना है। पंजाब के भी जो आ, कर जो सीएम थे वो हट चुके हैं, अब वो गए हैं चन्नी करके, चरणजीत सिंह चन्नी। ओके, इससे पहले आपको पता अमरिंदर सिंह थे, लेकिन अब चरण सिंह ओके चरण सिंह चन्नी हो गए। ओके, अगला है तालिबान और लीबिया प्रतिबंध समितियों समितियों और यूएनएससी की आतंकवाद रोधी समिति की समिति की अध्यक्षता किस देश को करनी है? कमेंट करेंगे। तो यह करेगा भारत। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में इससे आएगा ही आएगा। ओके, इसके बारे में सारी चीज़ लिखी है। भारत को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने में तीन महत्वपूर्ण समितियों की अध्यक्षता करने के लिए कहा गया है। भारत ने शक्तिशाली पंद्रह परिषद पंद्रह राष्ट्र परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में अपना दो साल जो है कार्य कार्यभार अभी अभी शुरू किया है। ओके, यानी कि जन, ओके फर, जनवरी फरवरी में स्टार्ट किया था। ओके, तालिबान प्रतिबंध समिति यानी 1988 प्रतिबंध समिति के रूप में भी इसे जाना जाता है। लीबिया प्रतिबंध समिति यानी 1970 के रूप में भी इसे जाना जाता है और आतंकवाद विरोधी समिति महत्वपूर्ण समितियां इसमें हैं। ओके, अगला बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हाल ही में खबरों में बनी जूरी राहत किस देश की प्रधानमंत्री हैं? जूरी राहत किस आ, देश की प्रधानमंत्री हैं? तो जूरी राहत जो हैं वह एस्टोनिया की ओके प्रधानमंत्री बनी है। अगला क्वेश्चन है ओके प्रधानमंत्री ओके यहाँ पर P M K V Y किस मंत्रालय के तत्वाधान में लागू किया है, यानी किस मंत्रालय ने इसको लागू किया है? कमेंट करेंगे। K M okay P M K V Y का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, कमेंट करेंगे तो यहाँ पर जो आंसर आ रहा है वो आएगा डी, कौशल विकास मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है, लागू किया गया। अगला क्वेश्चन है स्टार स्ट्रैक, क्या स्टार स्ट्रैक वायु रक्षा प्रणाली के संदर्भ में भारत ने हाल ही में किस देश के साथ मिलकर काम किया है? बहुत प्यारा क्वेश्चन, एग्जाम में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो आपको आ, आपने पढ़े नहीं होंगे। बहुत सारे जो है आप लोग देखते हैं कि सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन का जो है आपको Current Affairs कराते हैं, लेकिन यहाँ सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन की आ, बात नहीं बनती और अच्छे क्वेश्चन आ जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर आएगा D, United Kingdom is correct answer. Okay, अगला है भारत का पहला श्रम आंदोलन संग्रहालय किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में शुरू किया जाना है? आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, आपसे एन, आ, आपका एमटीएस का पहली शिफ्ट का, पहले दिन का पहली शिफ्ट का ये क्वेश्चन है Current Affairs का, जो कि पूछा गया है। श्रम आंदोलन संग्रहालय कहाँ पर है? ये क्वेश्चन आ चुका है, याद रखेंगे। तो ये कहाँ पर है? तो ये है option Kerala is correct answer. Okay, Bharat का पहला श्रम जो है आंदोलन जो है संग्रहालय केरल के जो हाउस बोट पर्यटन केंद्र, यानी कि ओके इसका जो किस जगह पर लॉन्च है, किस जगह पर बनाया गया, अल्लापुझा में लॉन्च किया गया। स्थान भी अल्लापुझा मैंने बता दिया, आप ध्यान रखेंगे। अगला है उस्ताद गुलाम ओके मुस्तफ़ा खान, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? बहुत प्यारा क्वेश्चन एग्जाम में आ, आ, आएगा ही आएगा। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा संगीत से। ओके आ, ओके इनको याद रखना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इनको 1991 में पद्मश्री, 2006 में पद्म भूषण और 2018 में पद्म विभूषण दिया गया था। उन्हें 2003 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भी सम्मानित किया गया था। ओके, याद रखेंगे इसके लिए। ईरान सहित सात देशों ने किस संगठन में मतदान का अधिकार खो दिया है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, यहाँ पर क्वेश्चन आना चाहिए, कमेंट करेंगे। तो यहाँ पर खो दिया है राष्ट्र, ओके संयुक्त राष्ट्र महासभा में ये जो है अब आ, आ, जो वोट नहीं कर पाएंगे। ओके, ये सारी चीज़ें लिखी हैं, तो यहाँ पर देखिएगा भुगता, ओके ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हैं, तो आप अगला क्वेश्चन करेंगे। जनवरी 2025, ओके सॉरी क्या बोला, 25 जनवरी 2021 को किस भारतीय राज्य ने अपना स्वर्ण जयंती राज्य दिवस मनाया? स्वर्ण जयंती राज्य दिवस मनाया, कमेंट करेंगे। तो यह बनाया है ऑप्शन सी हिमाचल प्रदेश ने।
ओके, हिमाचल प्रदेश के हिमालय राज्य ने हाल ही में 25 जनवरी 2021 को अपना 50वां राज्य दिवस मनाया है। 1970 में हिमाचल प्रदेश अधिनियम को संसद में पारित किया गया था और 25 जनवरी 2071 में अस्तित्व में यह आया और यह देश के बनने वाला एक अठारहवां भारतीय राज्य था। डॉक्टर यशवंत सिंह परमार इसके पहले मुख्यमंत्री थे। कमेंट करेंगे कि अभी इनका मुख्यमंत्री कौन है। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के रॉकेट ने एक मिशन में सबसे अधिक संख्या में उपग्रह ले जाने का रिकॉर्ड बनाया है? इससे पहले आपको ध्यान रखना, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का नाम था सबसे ज़्यादा जो है रॉकेट छोड़ने में, लेकिन अब इसका इससे जो है ज़्यादा और भी इंडिया से ज़्यादा जो है स्पेस क्राफ्ट जो है यानी क्या रॉकेट जो है छोड़ दिए। ओके, कमेंट करेंगे, उपग्रह छोड़ दिए एक रॉकेट से। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा D, space X, Elon Musk की मस्क की जो टाइम कंपनी है और टेस्ला भी इनकी द्वारा कंपनी है। ओके, इन्होंने 143 जो अंतरिक्ष यान जो है सफलतापूर्वक छोड़े हैं, जो कि इंडिया से भी ज़्यादा है। ओके, अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2021 में भारत की गणतंत्र दिवस परेड में किस देश के सशस्त्र बलों ने भी भाग लिया? 2021 के जो गणतंत्र दिवस था उसकी परेड में हमारे देश की जो है आ, जो है आ, जितने भी सेना है वो भर्ती लेती हैं, लेकिन वो भाग लेती हैं, लेकिन एक और देश ने इसमें भाग लिया था, तो वो कौन सा देश है? यहाँ पर आएगा बांग्लादेश, इसका करेक्ट आंसर। ओके, अगला क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में ट्रांसजेंडर क्या ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को सैन्य भूमिका में सेवा करने की अनुमति देने के आदेश पर हस्ताक्षर किया है? ट्रांस ट्रांसजेंडर को ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आएगा आंसर यहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका। ओके, यूएसए। अगला क्वेश्चन है, जेनेट येलेन को किस देश की पहली महिला ट्रेडी सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? ट्रेडी ओके ट्रेज ट्रेजरी जो है सचिव चुना गया है। तो यहाँ पर आंसर आएगा ऑप्शन सी, संयुक्त राज्य अमेरिका ने। ओके, धन्नीपुर परियोजना क्या है? धन्नीपुर परियोजना जो हाल ही में चर्चा में थी, किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में आने वाली है या आ चुकी है? कमेंट करेंगे। ओके, जो कि फरवरी में आ गई है, तो आंसर आएगा उत्तर प्रदेश, इसका करेक्ट आंसर। अगला है स्टार यानी कि सामरिक सशस्त्र न्यूनीकरण संधि किन दो देशों के बीच में समझौता है? ओके, तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वह आएगा ऑप्शन बी, रूस और अमेरिका के बीच में। अगला है, हाल ही में खबरों में रहा अमृत महोत्सव किस आयोजन का उत्सव था? Very very important question screen पर। जितनी भी गवर्नमेंट की वेबसाइट हैं वहां पर अमृत उत्सव लिखा मिलेगा आपको। कितने भी आप जो है डिफेंस की जो है अगर आप निकालेंगे, वेबसाइट सर्च करेंगे, डेफिनेटली आपको अमृत उत्सव लिखा हुआ रहेगा, अमृत उत्सव चलता रहेगा उसके हेडलाइन, क्योंकि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भारत की आज़ादी के पचहत्तर वर्ष पचहत्तरवें वर्ष में ये मना रहे हैं और ये पचहत्तर हफ्ते तक चलेगा। कितने हफ्ते तक चलेगा? पचहत्तर हफ्ते तक चलेगा, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, बैंकॉक में आयोजित बैडमिंटन वर्ल्ड टूर में पुरुष एकल का फाइनल किसने जीता? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे एक से बढ़कर एक अच्छे क्वेश्चन है। तो आंसर आएगा ऑप्शन वन, एंडर्स एंटोनेसेन ने जीता। ओके, अगला है, हाल ही में किस प्रजाति का नाम अरुणाचल प्रदेश के नाम पर रखा गया है? कमेंट करेंगे। Very very important question, screen पर आएगा एक यहाँ पर छिपकली होगी जिसके नाम पर, मतलब अरुणाचल प्रदेश के नाम पर इसका नाम रखा गया है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा इसकी इन्फॉर्मेशन बता देता हूँ। शोधकर्ताओं के एक दल ने अरुणाचल प्रदेश राज्य में छिपकली की नई प्रजाति खोजी है। नई प्रजाति जीनस साइट ओके साइर साइरो साइरो साइराटोटैक्टलास इस प्रकार का नाम है जो से संबंधित है, जिससे बेंट टोड जैकोस के रूप में भी जाना जाता है। इस प्रजाति का नाम अरुणाचल प्रदेश के नाम पर रखा गया है, साइटोडेक्सिलस अरुणाचल अरुणाचलिसिस करके का रखा गया है, ध्यान रखेंगे। थोड़ा सा जो है कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन फिर भी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की स्थापना किस केंद्रीय मंत्रालय ने की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो यह मंत्रालय रहेगा श्रम मंत्रालय। ओके, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, तपोवन जल विद्युत परियोजना जो हाल ही में चर्चा में है या चर्चा में रही है, वह किस राज्य से संबंधित है या किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर आएगा ऑप्शन सी, यानी कि उत्तराखंड में स्थित है। ओके, तपोवन जल विद्युत परियोजना। अब बाढ़ ने जो है दो जल विद्युत परियोजनाओं पर ओके परियोजनाओं का नामत ओके या नाम जो है लिया है। पहली है ऋषि ऋषिगंगा लघु जल विद्युत परियोजना और दूसरी है राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम यानी कि एनटीपीसी की तपोवन परियोजना को ओके बहाल किया है या ओके वही मतलब उसे मतलब आयोजन किया है या ओके परियोजना लागू की है। परियोजनाएं राज्य में धौली गंगा नदी के तट पर स्थित है। कहाँ पर है? धौली गंगा के तट पर स्थित है। ओके, अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्विटर के मेड इन इंडिया विकल्प का नाम ओके क्या नाम है जो हाल ही में चर्चा में रहा है? ट्विटर का जो मेड इन इंडिया विकल्प है वो क्या है? जिसका नाम है कू, सिर्फ कू। ओके, अगला क्वेश्चन है, रिवार्ड परियोजना जो हाल ही में चर्चा में रही वह किस राज्य के द्वारा लागू की गई? तो यह राज्य होगा उड़ीसा। ओके, आंगनबाड़ी केंद्रों पर स्वास्थ्य एवं विद्यालय पूर्व शिक्षा सेवाएं प्रदान करने के लिए कौन सी योजना लागू की गई है? इस योजना का नाम होगा एकीकृत बाल विकास योजना। सुरक्षित इंटरनेट दिवस 2021 का विषय क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो यहाँ पर जो आएगा आंसर आएगा ऑप्शन बी, एक साथ बेहतर इंटरनेट के लिए। ओके, अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर इसके बारे में दिखा हुआ है तो आप देख सकते हैं। ओके, अठारहवें संस्करण में इस वर्ष जो है इसकी थीम थी, या फिर हम बात करें इसका थीम जो है इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम पूछ सकते हैं, together for a better internet. Okay, together for a better internet ये की विषय पूछा गया था, तो हिंदी में थोड़ा सा चेंज हो गया है लेकिन इंग्लिश में यही आएगा, together for a better internet. Okay, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा तियानवेन फर्स्ट किस देश का अंतरिक्ष यान है? तियानवेन किसका आ, जो है किस देश का अंतरिक्ष यान है? तो ऑप्शन आएगा बी चाइना का। अगला है किस फि, किस फिल्मी हस्ती ने इजराइल का प्रतिष्ठित 2021 जेनेसिस पुरस्कार जीता है? ओके कमेंट करेंगे। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा स्वीडन स्पीलबर्ग। ओके अगला क्वेश्चन है ह्यूमन इन स्पेस पॉलिसी 2021 के मसौदे का अनावरण किया है, किस देश ने किया है? तो यह किया है भारत ने। कौन सा भारतीय गेंदबाज भारत के खेले गए टेस्ट मैचों में दूसरा सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाला गेंदबाज बन चुका है? कमेंट करेंगे। तो आंसर आएगा आपका रविंद्र चंद्र अश्विन। ओके तो इनके बारे में लिखा है रविंद्र अश्विन ने 76 टेस्ट मैच ओके टेस्ट में टेस्ट मैचों में ओके तीन सौ इक्यानवे विकेट लिए हैं, जिनके जो औसत है 28.76 है की औसत है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। और अनिल कुंबले की बात करें तो इन्होंने साढ़े ओके साढ़े तीन सौ विकेट लिए ओके विकेट लिए थे और भारत में भारत में सबसे अधिक विकेट लेने वाला गेंदबाज जो है ओके ये कौन है भैया? ओके ये आपके अब बन गए, कौन बन गए भैया? अश्विन बन गए, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन बार बार आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, गरीब लोगों की को पाँच रुपए के भोजन उपलब्ध कराने के लिए किस भारतीय राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में माँ योजना चालू की गई है? कमेंट करेंगे तो आंसर आएगा ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल। लेकिन इससे पहले एक और बात बता दूं आपसे, मध्य प्रदेश में भी एक परियोजना है जो कि पाँच रुपए में भोजन उपलब्ध कराती है, याद रखेंगे। ओके अगला क्वेश्चन है 2021 टाइम 100 या फिर टाइम 100 नेक्स्ट ओके नेक्स्ट कर कर टाइम पत्रिका की 100 यानी कि 100 उभरते नेताओं की वार्षिक सूची में शामिल होने वाला एकमात्र भारतीय कार्यकर्ता कौन है? Very important question, time 100 next में आपको ये बताना है हमारे भारतीय नेता कौन है, एकमात्र भारतीय नेता। तो यहाँ पर आएगा कार्यकर्ता या फिर भारतीय नेता बोल सकते हैं, तो आंसर आएगा चंद्रशेखर आजाद। ओके बीजेपी पार्टी के हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व के 2020 ट्री सिटी के रूप में मान्यता प्राप्त एकमात्र भारतीय शहर कौन सा है? क्वेश्चन आ चुका है ऑलरेडी एक 2020 में। विश्व ट्री या फिर हम बोल सकते हैं ट्री सिटी जो है किसे घोषित किया गया है? तो यह किया गया है हैदराबाद को, याद रखेंगे। ओके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये किसने आ, मतलब इस किसने घोषित किया है वो किया ओके ओवर डे फाउंडेशन और खाद्य और कृषि संगठन ने इसको बोला है। ओके ऐसा मतलब ट्री सिटी घोषित किया है। ओके अगला क्वेश्चन है, काला नमक नामक नमक चावल क्या है? काला नमक चावल या बौद्ध चावल जो हाल ही में चर्चा में रहा किस भारतीय राज्य से संबंधित है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पर ऐसे क्वेश्चन आते हैं, नहीं समझ में आता कि आंसर क्या है। अजीब नाम है काला नमक चावल, काला नमक चावल या बौद्ध चावल जो है आपने बहुत कम सुना होगा, लेकिन आंसर आएगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। ओके अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस राज्य में सेंटर फॉर ड्रोन Pilot training and service for drones का उद्घाटन किया गया है? अब थोड़ा सा बड़ा टाइटल है, लेकिन आपको ये बताना है सर्विस ऑफ ड्रोन का उद्घाटन कहाँ किया गया? यह किया गया असम में। अगला क्वेश्चन है तीसवा Adriatic okay Adriatic pearl tournament किस देश में आयोजित हुआ? तो यहाँ पर हुआ, कहाँ पर भैया ऑप्शन है मोंटेनेग्रो में इसका उद्घाटन हुआ या आयोजन हुआ, यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या था, तीसवें एंड्रिया पर्ल टूर्नामेंट का आयोजन बुडवा मोंटेनेग्रो में जो है किया गया। भारत महिला ने दस ओके भारतीय महिला टीम ने दस पदक, पाँच स्वर्ण स्वर्ण और तीन रजत और दो कांस्य के, के साथ जो है टूर्नामेंट में शीर्ष स्थान हासिल किया था। कौन सा फर्स्ट लेवल हासिल किया था। इसके बाद दूसरे स्थान पर उज्बेकिस्तान और तीसरे स्थान पर चेक गणराज्य रहा। ओके, भारतीय महिला में भारतीय महिला मुक्केबाज टीम पाँच पदक के साथ ओके समाप्त हुई है। ओके, मतलब पाँच पदक इन्होंने प्राप्त किए। अगला है किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर मर्दा ओके मर, ओके मर्यादा पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा रखा गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा जो है किसका रखा गया है? तो ये हरिद्वार सॉरी अयोध्या के अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा कर दिया गया है। भारत की पहली पानी के नीचे सुरंग का निर्माण किस शहर में किया गया? अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वह आएगा Mumbai is correct answer. Okay, अगला है हाल ही में किस राज्य में उन्नत पशुधन और पशु विज्ञान अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया गया? कमेंट करेंगे। तो यह किया गया तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन है आर विनय कुमार ने किस खेल से संन्यास की घोषणा करी है? कमेंट करेंगे। तो यह जो है आप ऑप्शन आएगा B cricket is okay cricket is correct answer. R Ashwin Kumar नहीं है, ध्यान रखेंगे, आर विनय कुमार हैं जो कि ऑलरेडी खेल चुके हैं बहुत सारे गेम। ओके, अगला क्वेश्चन है यहाँ पर Sagar Manthan mercantile marine domain awareness centre किस शिखर सम्मेलन में लॉन्च किए गए हैं? ओके, तो आंसर आएगा ऑप्शन बी समुद्री भारतीय शिखर सम्मेलन। ओके, अगला क्वेश्चन है हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2021 के दसवें संस्करण के अनुसार किस देश में सबसे अधिक अरबपति है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा चाइना में सबसे ज़्यादा अरबपति हैं, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है सिंधु नेत्र उपग्रह को हाल ही में किस पी एस एल वी का उपयोग करके सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है? तो यहाँ पर जो आंसर आएगा ऑप्शन आएगा one, okay P S L V C fifty three fifty one sorry.
मैत्री सेतु पुल किस नदी पर बनवाया गया है? तो मैत्री सेतु बनवाया गया है फैनी नदी पर। तो फैनी नदी जो है आपका देखिए जो ब्रिज है वो बंगा भारत और बांग्लादेश को बीच में है, याद रखेंगे, जिसका निर्माण जो है त्रिपुरा राज्य में फैनी नदी पर हुआ है, जो कि इसकी लंबाई है 1.9 किलोमीटर और यह भारत और बांग्लादेश को जोड़ती है। अगला है, हाल ही में इस्तीफा देने वाले त्रिवेंद्र सिंह रावत किस राज्य के मुख्यमंत्री बने? बहुत प्यारा क्वेश्चन, ऑप्शन आएगा सी उत्तराखंड। ओके, उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर आपको ओके आपका ओके यहाँ पर जो है मुख्य ओके मुख्यमंत्री थे, अच्छा मुख्यमंत्री थे, सॉरी इस्तीफा देने वाले, सॉरी मुख्यमंत्री थे पहले कौन, त्रिवेंद्र सिंह रावत, लेकिन अब कौन है करंट में ध्यान रखेंगे तो यहाँ पर होंगे पुष्कर सिंह धामी। ओके, अगला है भारतीय स्वतंत्रता के पचहत्तर वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में प्रस्तावित समारोह को क्या नाम दिया गया? अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ चुका है तो अमृत महोत्सव आएगा। ओके, और याद रखेंगे ये जो है पचहत्तर हफ्ते चलेगा। ओके, अगला क्वेश्चन है भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह है आपके लखनऊ में। यह क्वेश्चन भी ऑलरेडी पूछा जा चुका है एग्जाम में, ओके एमटीएस में। ओके, इसके बारे में यहाँ पर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके एमयू हुआ है। भारतीय गन्ना अनुसंधान जो है उत्तर प्रदेश के लखनऊ में है। नागरिक उड्डयन मंत्री और नागरिक उड्डयन महा ओके निदेशालय ने जो है आई I S R को ड्रोन का उपयोग करने के लिए जो है ओके सशर्त छूट दी है, यानी कि छूट दे दी है। संस्थान जो है ड्रोन का उपयोग करके गन्ने की सफ के फसल के कीट और रोग को नियंत्रण करने के लिए ड्रोन छिड़काव समाधान को मूल्यांकन करने के लिए परीक्षण करेगा, यानी कि ड्रोन का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर, किस प्रौद्योगिकी कंपनी ने भारत में बीमेन या फिर वुमेन will web platform launch किया? वुमेन will web portal जो है किसने लॉन्च किया, कमेंट करेंगे तो यहाँ पर आएगा answer Google is correct answer. अगला है आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में कौन सा देश शीर्ष पर रहा? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता ही है भैया, ऑप्शन आएगा B Singapore is correct answer. तो भैया सिंगापुर जो है अमेरिकी think tank the Heritage Foundation द्वारा जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में सबसे ऊपर रहा। 89.7 अंक के साथ सिंगापुर के बाद दूसरे स्थान पर न्यूजीलैंड। शीर्ष के पांच देशों में अगर बात करें ऑस्ट्रेलिया, स्विट्जरलैंड और आयरलैंड है। और ओके एशिया प्रांत में भारत जो है ट्वेंटी छब्बीसवें नंबर पे आया। ओके, अगला है भारत के नए मुख्य सांख्यिकी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कमेंट करेंगे तो यहाँ पर आएगा option one doctor G P Samant. अगला है अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना भारत के किस राज्य में क्रियान्वित की जा रही है या क्रियान्वित है? ओके, तो यहाँ पर आंसर आएगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। अगला है महामसौदा इसोफो, ओके इसोफो, ओके इसोफो इस प्रकार का जिन्होंने हाल ही में ओके जि, ओके जिन्होंने हाल ही में नेतृत्व के लिए अफ्रीका का शीर्ष पुरस्कार जीता है, किस देश के राष्ट्रपति हैं? आपको ये बताना है महामादो के इस प्रकार का नेम है भाई इनका। ओके, तो ये राष्ट्रपति बताने हैं कि ये किस देश के राष्ट्रपति हैं। यहाँ पर आएगा ऑप्शन सी नाइजीरिया के। अगला है ब्रिक्स 2021 का अध्यक्ष कौन सा देश है? बहुत सिंपल है। अगला आज का आंसर जो आएगा ऑप्शन आएगा डी। ओके, तो यहाँ पर जो है 9 से 11 मार्च तक जो है ये जो है चला, ओके, अध्यक्षता करी। ब्रिक्स जो है याद रखेंगे, इसका जो विषय है वो थोड़ा सा ध्यान रखना है। BRICS at the rate fifteen intra BRICS corporation for continuity consolidation consolidation and consensus, okay concession consensus करके इसका जो है एक विषय है, ये याद रखना है, थोड़ा पूछ सकता है वो। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही जुलूस जनजाति किस देश से संबंधित है? जुलूस जनजाति जो है वह दक्षिण अफ्रीका संबंधित है। ओके, भवानी देवी किस खेल से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। तो यहाँ पर आएगा ऑप्शन सी फेंसिंग से, जो तलवारबाजी होती है ना उसे फेंसिंग बोला जाता है, याद रखेंगे। तो भवानी देवी जो ओलंपिक में जो है ओलंपिक के लिए क्वालिफाई हुई, ओके, करने वाली पहली भारतीय महिला थी जिन्होंने फेंसिंग में जो है क्वालिफाई किया है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आया हुआ है, ये मुझे इसलिए भी याद है और मुझे इसलिए भी अच्छा लगता है क्योंकि मेरी जो सिस्टर है वो भी फेंसिंग में जो है प्लेयर है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा ही आएगा और लिख लीजिए ये क्वेश्चन आएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है प्रसिद्ध चित्रकल चित्रकार लक्ष्मण पाई जिनका हाल ही में निधन हो गया है, किस राज्य से संबंधित थे? तो यह आएगा ऑप्शन डी गोवा से। अब इनके बारे में है, वह भारत के प्रसिद्ध जो है कलाकार थे, उन्होंने जो है पद्म भूषण, पद्म श्री नेहरू पुरस्कार जो है सम्मानित किया चुका है और अकादमी ओके ललित कला अकादमी पुरस्कार भी इन्हें दिया जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, आ, विश्व के सबसे बड़े फ्लोटिंग सोलर पार्क किस देश में बन ओके बन रहे हैं? देखिए एक चीज़ आपको क्वेश्चन, दो चीज़ें आपको बता दूं मैं आपको। देखिए पहली चीज़ तो आपको बता दूं कि विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग पार्क कहाँ पार्क कहाँ बन रहा है, ये पहली चीज़ कहाँ बन रहा है तो आप बोलेंगे सिंगापुर में। अगर आपसे पूछा जाए भारत का सबसे बड़ा जो है फ्लोटिंग पार्क कहाँ पर है तो मध्य प्रदेश में सागर में है। ओके, भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क जो है अगर आप अगर आप देखा जाए तो अभी भी जो है विश्व का सबसे बड़ा floating okay floating solar farm है वो। लेकिन अगर पूछा जाए कहाँ पर बन रहा है तो सिंगापुर आएगा। सिंगापुर जो है आ, मतलब आ, एक आ, बहुत छोटा देश है, लेकिन इसमें जो है प्रदूषण बहुत ज़्यादा है, इसलिए जो है वो सोलर एनर्जी का एनर्जी का यूज़ करना चाह रहा है, इसलिए जो है इसको लगाया गया है। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2021 तक अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला नवीनतम यूरोपीय देश कौन सा है? यहाँ पर आंसर आएगा ऑप्शन बी इटली।
अगला है बाइकाल जीवीडी क्या है जो हाल ही में चर्चा में रहा? तो यह क्या है? यह एक रूसी टेलीस्कोप है, बाइकाल जीवीडी, याद रखें इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आया हुआ है। ओके, रूस के वैज्ञानिक ने बैकाल जीवीडी नामक एक दूरबीन विकसित की है और तैनात की है। टेलीस्कोप को दक्षिण साइबेरिया बैकाल झील की गहराई में लगाया गया है। क्वेश्चन ये भी आता है, ओके, विश्व का जो है पाताल किसे कहते हैं? तो बैकाल झील को कहते हैं। ओके, कहाँ पर है भैया? तो यह आपको पता ना है मुझे कि बैकाल झील कहाँ पर, ये वैसे तो आपको पता ही चल गया रूस में। ओके, तो ये जो है पृथ्वी की सबसे गहरी झील है और इस दुनिया का, ओके, इस दूरबीन का उपयोग जो है वैज्ञानिक न्यूट्रिनो की खोज के लिए कर रहे हैं। और न्यूट्रिनो क्या है? ब्रह्मांड का सबसे छोटा कण ज्ञात करने की कोशिश किया जा रही है इस बैकाल जीवीडी दूरबीन के द्वारा। अगला क्वेश्चन, अगर यह क्वेश्चन अच्छा लगा है प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर कर दें। ओके, आ, शरत कमल साथियान सुरथी, ओके, सुरथीर मुखर्जी जो हाल ही में ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने के लिए चर्चा में रहे, वो किस खेल से संबंधित हैं? तो यह खेलते हैं टेबल टेनिस। अगला है नौरुज क्या है? नौरुज क्या है भैया? कमेंट करना है, ऐसे आएगा और ऐसे क्वेश्चन आएगा, नौरुज क्या है? तो नौरुज है भैया ईरानी और फ्रांसीसी नववर्ष को आप कहोगे नौरुज, ओके, त्योहार भैया। अगला है किस राज्य ने राज्य द्वारा संचालित पशु एम्बुलेंस नेटवर्क शुरू करने का निर्णय लिया है? यानी किस राज्य में जो है एम्बुलेंस चलेगी, किसके लिए? पशुओं के लिए। तो आंसर आएगा ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश। संयुक्त राष्ट्र विश्व जल विकास रिपोर्ट 2021 का शीर्षक क्या है? कमेंट करेंगे। अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा मूल्यान, ओके, मूल्यवान पानी। ओके, क्या बोलेंगे? मूल्यवान पानी, या ओके आप बोल सकते हैं, ओके, प्राइसलेस वाटर भी बोल सकते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन इसके बारे में सारी चीज़ें दी हैं। तो 22 मार्च को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन जो है ओके, इस दिन को मनाने का मुख्य फोकस जो है सतत विकास लक्ष्य यानी कि एस डी जी छः की, ओके, एस डी जी को के उपलब्धि का समर्थन करना है। 2030 तक सभी को जो है स्वच्छ पानी का इसका जो है इसका मतलब एक मतलब उपलब्ध मतलब बोला गया है। इस वर्ष जो है थीम क्या है भैया? पानी का महत्व जो है इस वर्ष की थीम है। वर्ष दो हज़ार नाइनटीन नाइन्टी टू में बाईस दिसंबर संयुक्त बाईस दिसंबर को यह संयुक्त राज्य महासभा द्वारा इस संबंध में जो प्रस्ताव पारित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, विश्व की पहली जहाज सुरंग किस के का, का निर्माण किस देश में किया गया है? कमेंट करेंगे। पहली जहाज सुरंग का निर्माण, ओके, तो आंसर आएगा ऑप्शन बी नॉर्वे ने।
अगला है मिताली एक्सप्रेस एक नई यात्री ट्रेन है जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया है के किया गया है। ढाका को किस भारतीय शहर से यह जोड़ती है? कमेंट करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिताली एक्सप्रेस बतानी है ढाका को किस भारतीय शहर से ये जोड़ती है, तो यहाँ पर आएगा न्यू जलपाईगुड़ी से यह जोड़ी जाती है, जोड़ जाती है या फिर ये जो है इसके बीच में चलती है। अगला क्वेश्चन है किस देश ने सबसे तेज सड़क निर्माण करने का विकास ओके विश्व रिकॉर्ड हासिल किया? आपको पता है मैंने अभी भी कल ओके अभी भी जो है कल जो है एक वीडियो डाली थी, इसमें बोला था बी आर ओ के बारे में, जो वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट मोटरेबल रोड बनाई थी, कहाँ पर बनाई थी भैया? लेह में बनाई थी। तो ये आंसर आएगा option C Bharat is correct answer. Okay, अगला है किस टेलीस्कोप ने M eighty seven black hole को अपने चुंबकीय क्षेत्र में कैद कर लिया? क्वेश्चन यह है, सिंपल ही है, M eighty seven black hole को जो है किस टेलीस्कोप ने जो है मतलब फोटो खींचा है या किस टेलीस्कोप का जो है चित्र आया है, कमेंट करेंगे। किस टेलीस्कोप ने ये चित्र जो है ब्लैक होल का चित्र खींचा, कमेंट करेंगे। तो यहाँ पर आएगा एवेंट हॉरिजन टेलीस्कोप इसका नाम है। ओके, अगला है भारत ने संयुक्त अरब अमीरात में अमेरिका और निम्नलिखित में से किस देश समेत अन्य देशों के साथ बहुपक्षीय वायु अभ्यास में हिस्सा लिया? तो आंसर आएगा यहाँ पर पाकिस्तान के साथ में हिस्सा लिया, याद रखेंगे। ओके, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पूछा जाएगा, ये क्वेश्चन ऐसे ही याद आते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन है श्रेयी ओके श्रेयसी सिंह, राजेश्वरी कुमारी और मनीषा कीर की भारतीय तिगड़ी ने I S S F निशानेबाजी विश्व कप के अंतिम दिन महिला ट्रैप टीम स्पर्धा में के फाइनल में ओके कजाकिस्तान को छः जीरो से हराया। आपको बताना है इन्होंने कौन से पदक जीते, कमेंट करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा घुमाया हुआ है, आपको बताना है, कमेंट करेंगे। यहाँ पर जो आंसर आएगा इन्होंने स्वर्ण पदक जीते, क्या जीते? गोल्ड मेडल जीता। ओके, अगला है नरेंद्र मोदी तथा कोई और एक व्यक्ति का नाम बताना है, ने 1971 के बंगाल देश के मुक्ति संग्राम में जान गंवाने वाले भारतीयों के सम्मान में बनने वाले पहले स्मारक की संयुक्त रूप से आधारशिला रखी। तो आपको यह बताना है बंगाल देश के जो है मुख्यमंत्री ओके प्रधानमंत्री कौन है, कमेंट करना है। तो यहाँ पर आपको पता है कौन है, Sheikh Hasina is correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन है भारत और बांग्लादेश के बीच ढाका में नरेंद्र मोदी और शेख हसीना की उपलब्धि के उपलब्धि में पांच समझौते ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किया गया। बंगला बंगाल देश के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? राष्ट्रपति बताने भैया। ओके, तो प्रधानमंत्री बता दिए, राष्ट्रपति कौन है भैया? अब्दुल हमीद है। ओके, अगला है वेंकट रम के सुबैया, डॉक्टर वेंकट सुबैया का हाल ही में निधन हुआ है, वह निम्नलिखित में से किस पेशे से संबंधित थे? तो डॉक्टर लगा है तो क्या आना चाहिए भैया? आप सोच रहे हैं डॉक्टर आएगा, डॉक्टर ऑप्शन में नहीं था, आंसर आएगा राजनीतिज्ञ। ओके, अगला है लेफ्टिनेंट जनरल ओके वाघ पिंटो जो कि सेवानिवृत्त हैं, एक सैन्य नायक जिन्होंने आपको टाइम बता रहे हैं भारत पाकिस्तान युद्ध में पैदल सेना प्रभार का नेतृत्व किया और हाल ही में इनका निधन हो गया। लेफ्टिनेंट जनरल का जो है निधन हो गया है। आपको यह बताना है इन्होंने भारत पाकिस्तान के कौन से नंबर वाले युद्ध में जो है आ, मतलब आ, मतलब भाग लिया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ध्यान रखेंगे। पंद्रह जनवरी ओके आपका सॉरी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत ने भारत ने पाक भारत ने बांग्लादेश को पाक बांग्लादेश को पाकिस्तान से जो आज़ाद किया था। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा वो आएगा nineteen ninety nineteen seventy one. Okay, अगला क्वेश्चन है शाह ओके शाह महमूद कुरैशी ने तजाकिस्तान में हार्ट ऑफ एशिया सम्मेलन में एक प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया। तजाकिस्तान की राजधानी क्या है? कमेंट करें, राजधानी कौन सी है या कौन सा है, कमेंट करेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन आएगा दुशांबे इसकी राजधानी है। ओके, अगला है निम्नलिखित में से किसको आईपीएल फ्रेंचाइजी दिल्ली कैपिटल का सहायक कोच नियुक्त किया गया? ओके, तो यह क्या गया है? ऑप्शन आएगा यहाँ पर क्या आने वाला है? ऑप्शन आएगा डी अजय ओके रात्रा। ओके, अगला है क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सर के सरकार सरकार जो है संशोधन अधिनियम 2021 में किसने अपनी सहमति दी? तो किसने अपनी सहमति दी भैया? ऑप्शन आएगा रामनाथ कोविंद ने दी। ओके, अगला है दसवें यानी कि सॉरी नर दस ओके नरेंद्र मोदी ने शेख मुजीबुर रहमान को छोटी बेटी को गांधी शांति पुरस्कार 2020 दिया। रहमान किस देश के पहले राष्ट्रपति थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पर दस लेवल लिखा है उसको हटा दीजिएगा। नरेंद्र मोदी ने जो है ओके मुजीबुर रहमान की छोटी बेटी को क्या दिया है? गांधी शांति पुरस्कार दिया है, गांधी शांति पुरस्कार। तो यह आपको बताना है किस देश के राष्ट्रपति का नाम था। तो यहाँ पर आंसर आएगा ऑप्शन बी बंगाल देश। ओके, 1971 में इनको बनाया गया राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू गुजरात में कितने दिन लंबी दांडी यात्रा के समापन समारोह में मुख्य अतिथि रहे थे? ओके, तो यहाँ पर आंसर आएगा 25 डेज के। ओके, अभिनेता रजनीकांत को कौन से नंबर का दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ओके, यहाँ पर याद रखेंगे ललिता रॉय को। ओके, याद रखें ललिता रॉय को पहला दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। अब आपको मुझे बताना है दादा साहब फाल्के अवार्ड कब प्रारंभ हुआ। बहुत अच्छी डिटेल्स मैंने कई बार बताया है। तो यहाँ पर आंसर आएगा ऑप्शन बी फिफ्टी वन वाला, ओके, रजनीकांत को दिया गया था अवार्ड। अगला क्वेश्चन है, जी एस कृष्ण ने भारत के प्रमुख जैव प्रौद्योगिकी उद्योग संगठन जिसका नाम है ए बी एल ई के नए अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है। ए बी एल ई का फुल फॉर्म क्या है? तो ए बी एल ई का फुल फॉर्म होने वाला association of biotechnology led enterprises. Okay, अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड पी ई एस बी के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कमेंट कीजिएगा। तो किया गया है किसे? मल्लिका श्रीनिवासन को। अगला है, भारत सरकार के श्रम और रोजगार मंत्रालय के तहत कर्मचारी राज्य बीमा निगम आई ई सॉरी ई एस आई ई के महानिदेशक का कार्यभार किसने संभाला है? तो यह संभाला है मुख ओके मुखमीत एस भाटिया को दिया गया है। हाल ही में भारत के किस देश के मुक्ति संग्राम के योगदान की स, के संतानों संतानों को छात्रवृत्ति प्रदान की गई है? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है। यह क्वेश्चन इसलिए आया है क्योंकि बंगाल देश से इम्पोर्टेंट जुड़ा हुआ है, तो बंगाल देश इस करेक्ट आंसर। तो उनके जो जो भी फाइट ओके फ्रीडम फाइटर रहे वहाँ के, उनके बच्चों के लिए छात्रवृत्ति दी गई है। ओके, बंगाल देश के। अगला क्वेश्चन है, शांति अग्रसेन 2021 में शिरकत करेंगे, कौन करेंगे? यहाँ पर क्वेश्चन है। देखिए, भारतीय सेना निम्नलिखित में से किस देश में होने वाले बहुउद्देशीय सैन्य अभ्यास शांति अग्रसेन 2021 में शिरकत करेंगे? तो कहाँ पर करेंगे? यहाँ पर आंसर आएगा, ऑप्शन आएगा बंगाल देश में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़ के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? रोपड़ के निदेशक कौन है भैया? भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान रोपड़। ओके, रोपड़ जगह है, याद रखेंगे, ये भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान है एक्चुअल में। ओके, तो आंसर आएगा option one Rajiv Ahuja. Very very important question. अगला क्वेश्चन है, पुरुषों की मुक्केबाजी विश्व चैंपियनशिप 2023 की तेईस किस देश में आयोजित किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो किस देश में आयोजित किया जाएगा? यह किया जाएगा उज्बेकिस्तान में। ओके, तो यहाँ पर पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी की बात करें तो उज्बेकिस्तान में किया जाएगा। इसकी राजधानी क्या है? ताशकंद है। ओके, ये ऑलरेडी बता चुका हूँ। ओके, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर है, शशिकला का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस क्षेत्र से संबंधित है? यह तो आपको पता ही होगा, सभी लोगों को पता होगा, जितने भी जितने भी लोग पुराने हैं या फिर आपका जो आपके आपसे बड़े हैं दस पाँच दस पंद्रह बीस साल, तो उनसे पूछेंगे शशिकला कौन, तुरंत बता देंगे। तो यहाँ पर जो आएंगी अभिनेत्रा, अभिनेत्री आएंगी, एक्ट्रेस है ये एक्चुअल में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने अपनी खावटी अनुदान योजना के तहत राज्य के आदिवासी परिवारों को संवितरण के लिए 231 करोड़ रुपए की राशि मंजूरी दी है? अब योजना सुन लीजिए, या फिर आप पहले इसको योजना का नाम इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा खावटी अनुदान योजना। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, आप बोलते हैं इनमें से कोई नहीं, तो आप बोलते हैं इन खावटी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो आप बोलते हैं इनमें से कोई नहीं, तो ऐसा मत करिएगा, आंसर आएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र। ओके, अगला है दुर्लभ बीमारियों के लिए राष्ट्रीय नीति 2021 को किसने मंजूरी दी? तो यह पर आंसर आएगा, ऑप्शन आएगा हर्षवर्धन के द्वारा। अगला है बीसीसीआई की भ्रष्टाचार विरोधी इकाई के प्रमुख कौन है? ओके, कमेंट करेंगे। तो इसके प्रमुख बनाए गए हैं यहाँ पर अजीत सिंह को। अगला है कोसोवो के राष्ट्रपति कौन है? कमेंट करें। कोसोवो के राष्ट्रपति कौन है भैया? ये बाजूस उस्मानी, उस्मानी या फिर उस्मानी बोल सकते हैं, इस कोसोवो के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। मियामी ओपन का फाइनल 2021 किसने जीता? तो यह जीता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन, ह्यूबर्ट हारकर्ज ने। ओके, राफेल नडाल मत लगा दीजिएगा, ह्यूबर्ट हारकर्ज ने। ओके, अगला क्वेश्चन है टीका उत्सव का टीकाकरण अभियान किस तिथि को मनाया जाता है? किस तिथि से किस तिथि तक मनाया जाता है ये आपको बताना है, कब से कब तक मनाया जाता है। तो टीका उत्सव मनाया जाता है 11 से लेकर 14 अप्रैल 2021 तक मनाया गया। ओके, इसके बारे में सारी चीज़ें लिखी हैं। टीका उत्सव जो है अभियान जिसकी शुरुआत समाज सुधार ज्योतिबा फुले जयंती को हुई, यानी कि 11 अप्रैल को, और डॉक्टर भीमराव अम्बे डॉक्टर अंबेडकर जो है भीमराव अंबेडकर की जयंती पर इसका समापन हुआ, यानी कि 14 अप्रैल को। ओके, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य छात्रों के लिए मासिक माइक्रो छात्रवृत्ति कार्यक्रम शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो यह बना है राज्य सिक्किम। अगला है अभियान प्रत्येक, ओके अभियान याद रखेंगे, प्रत्येक एक, टीकाकरण एक, प्रत्येक एक, एक का इलाज और प्रत्येक एक, एक को बचाओ। ये थोड़ा सा सेंटेंस आपको ध्यान रखने, ये किस राज्य से संबंधित अभियान है, कमेंट करेंगे। ये आएगा ही आएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में 101% आएगा, कोविड नाइन्टीन से संबंधित है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है मनोज सिन्हा ने किस शहर में एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप उद्यान में ट्यूलिप उत्सव का उद्घाटन किया है? तो ये कहाँ पर किया है? यह किया है आपका श्रीनगर में। ओके, तो मनोज सिन्हा ने जो है श्रीनगर, ओके श्रीनगर में विश्व प्रसिद्ध जो है डल झील के किनारे, ओके जो है ओके डल झील के किनारे इसका आयोजन किया। एशिया के सबसे बड़े ट्यूलिप गार्डन में जो है ट्यूलिप उत्सव जो इन्होंने मनाया। ओके, अगला है अटल इनोवेशन मिशन के मिश, आ, मिशन निदेशक या फिर निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? अटल इनोवेशन मिशन का निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो यह निदेशक नियुक्त किया गया है चिंतन वैष्णव को। ओके, अगला है अंतरिक्ष कार्यक्रम के लिए संयुक्त अरब अमीरात की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री निम्न में से कौन है? तो यहाँ पर आंसर आने वाला है ऑप्शन ओके नौरा अल मतुशी। अंतरिक्ष यात्री याद रखना, अम, अरब अमीरात की कौन है भैया? पहली नौरा अल मुतशी। ओके, हमारी कल्पना चावला। अगला क्वेश्चन है, रामकरण वर्मा को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर आंसर आएगा गैबॉन में। ओके, अगला है भारत किस भारतीय महिला को यूएनडीपी के एसोसिएटिव प्रशासन के रूप में नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर आंसर आएगा उषा राव मोनारी। अगला है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने गरीब छात्रों के लिए लैब ऑन व्हील कार्यक्रम शुरू किया? तो किस प्रदेश या राज्य ने? तो आंसर आएगा option B Delhi is correct answer. Okay, virtual mode पर आयोजित विश्व bank I F I M F की विकास समिति की एक सौ तीनवीं बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? कमेंट करेंगे तो प्रतिनिधित्व कौन करेगा भैया? बैंक से रिलेटेड फाइनेंस मिनिस्टर कौन है हमारी? निर्मला सीतारमन। वही सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस संगठन संगठन ने पोषण ज्ञान लॉन्च किया है, किया जो स्वास्थ्य पोषण पर एक डिजिटल भंडार है? कमेंट करेंगे तो किसने किया भैया ये? तो यह आएगा option four, central bureau of health okay intelligence ने। ओके, अगला क्वेश्चन, एक्वा किसानों के लिए एक इलेक्ट्रॉनिक बाजार ई संता का उद्घाटन किसने किया? ई संता का उद्घाटन किसने किया? जो कि किसानों के लिए, उन किसानों के लिए जो कि मछली पकड़ना या फिर जो है समुद्र से रिलेटेड जो है वो करते हैं, काम करते हैं। तो यहाँ पर आंसर आएगा option B Piyush Goyal. Okay, अगला है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो यहाँ पर आंसर आएगा संजीव कुमार को। किसे देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया? तो इनका नाम होने वाला है आशुतोष भारद्वाज। निम्नलिखित में से किसने उत्कल केसरी डॉक्टर हरे कृष्ण ओके मेहताब द्वारा लिखित पुस्तक ओडिशा इतिहास का हिंदी अनुवाद किया है? इंपॉर्टेंट है उत्कल केसरी जो है निम्न में से किसने जो है उत्कल केसरी ओके डॉक्टर हर ओके हरे कृष्ण मत ओके मेहताब द्वारा लिखी एक पुस्तक, इसका नाम है ओडिशा का जो है हिंदी अनुवाद किया है। तो आंसर आएगा उत्कल पहले पुस्तक थी लेकिन उड़ीसा का इतिहास हो गई है। अब उड़ीसा का इतिहास जो है किसने नाम रखा? ये नरेंद्र मोदी ने रखा है इसका। ओके, अगला क्वेश्चन है चौहत्तरवीं British Academy for Film and Television Award में सर्वश्रेष्ठ फिल्म श्रेणी का विजेता कौन है? तो यहाँ पर आंसर आएगा ये नोम ओके नोम ओके नोम डेल करके इसका इनका नाम है भैया। अगला है छत्तीसगढ़ बीरानी पुरस्कार किसने जीता? छत्तीसगढ़ का बीरानी पुरस्कार है, यह किसको दिया गया? यह दिया गया दूती चंद को। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्क्रीन पर। ओके, अगला क्वेश्चन है, बंगाल देश में भारतीय उच्चायुक्त कौन है? इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पर आएगा भैया option B Vikram Kumar okay Doraiswamy. अगला है, देश के युवाओं को कौशल अवसरों की ओर प्रेरित करने तथा उनके के अधिकार लाभ दिलाने की दृष्टि से किस शहर में महाकुंभ मेले में स्किल इंडिया पेव ओके पेवेलियन का वर्चुअल उद्घाटन किया गया था? अब आपको बताना है कि महाकुंभ जो है यानी कुंभ का मेला अभी हाल ही में कहाँ पर लगा था? बहुत सिंपल, देहरा ओके हरिद्वार में। ओके चलें अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति ने वरिष्ठ निर्वाचन आयुक्त, आपको नाम बताना है, को भारतीय निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त के पद पर नियुक्त किया गया। बताना है मुख्य निर्वाचन आयुक्त हमारा कौन बनाया गया है, तो आंसर आएगा सुशील चंद्रा को। अगला है विश्वास विश्वनाथ विश्वनाथ विश्वनाथन आनंद के पिता के विश्वनाथ आनंद का हाल ही में निधन हो गया। देखिए सुनिए, विश्वनाथ आनंद जो है एक जो चेस प्लेयर थे, ओके, इनके पिता का नाम था विश्वनाथ, ओके, इनका निधन हो गया है। आपको यह बताना है कि जो विश्वनाथ आनंद हैं उन्होंने कितने बार ओके शतरंज की जो है आ, मतलब आ, शतरंज चैंपियनशिप रही या फिर ग्रैंड मास्टर से बोलते हैं, कितने बार रह चुके हैं? तो यह रह चुके हैं भैया ओके पांच बार। कितनी बार? पांच बार रह चुके। ओके, सबसे पहला इन्होंने जीता था पहले। देखिए अगला क्वेश्चन है, जो बाइडन संयुक्त राज्य अमेरिका के कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं? तो पहली चीज़ तो अमेरिका के राष्ट्रपति बन, बनाए जाते हैं मात्र चार साल के लिए। कितने साल के लिए भैया? चार साल के लिए बनाए जाते हैं और कोई व्यक्ति दो बार तक बन सकता है बस मात्र, यानी कि टोटल वो आठ साल ही काम कर सकता है। और हमारे यहाँ पर ऐसा कोई रूल नहीं है वो कितने बार ही बन सकता है और कितने बार भी चुना जा सकता है और पाँच साल हम काम कर सकता है। तो यहाँ पर आएगा forty six is correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय स्नातकोत्तर स्नातकोत्तर छात्रवृत्ति कार्यक्रम जिसका नाम है ग्रेट कैम्ब्रिज क्लास ऑफ 2020 में दुनिया भर के चुने गए चौहत्तर विद्यार्थियों में भारतीय छात्रों शामिल हुए। भारतीय कितने छात्र हैं भैया इसमें शामिल हुए? तो इसमें नौ भारतीय छात्र शामिल किए गए। ओके, अगला है लोकप्रिय फिल्म हैरी पॉटर और Peaky wild wine okay Blinders Peaky okay Peaky Blinders series में काम कर चुकी एक अभिनेत्री का नाम बताना। ओके, अभिनेत्री जो कि इनका नाम है हेलेन मैक क्रोस क्रोरी का हाल ही में बावन साल की उम्र में निधन हो गया। आपको बस इतना बताना है वो किस देश से थी।
हेलन मैकक्रोरी जो हैं इनका निधन हो गया है। यह किस देश से संबंधित थी या किस देश से थी? तो यह ब्रिटेन की रहने वाली थी। हैरी पॉटर मूवी में इनको देखा होगा आपने। अगला क्वेश्चन है, तमिलनाडु के वर्तमान गवर्नर कौन है? इंपॉर्टेंट है, तो इनके गवर्नर होंगे R N Ravi. Okay, the Hindu group publishing private limited ने किसे अपने समूह संपादीय संपादकीय अधिकार के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर आंसर आएगा ऑप्शन कृष्ण प्रसाद इस करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन है, मुंबई की तैराक जिनका नाम है केनिशा गुप्ता, क्या नाम है? केनिशा गुप्ता। ओके, या केनिशा गुप्ता याद रखेंगे, ने उज्बेकिस्तान ओपन चैंपियनशिप में महिला की कितने नंबर जो कितने मीटर की फ्री स्टाइल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ऐसे ही पूछ सकता है। आधी जानकारी लगभग मैंने आपको नब्बे प्रतिशत जानकारी दे दी है, लेकिन आपको दस परसेंट जानकारी पता होना चाहिए। तो पचास मीटर फ्री स्टाइल फ्री स्टाइल तैराक में जो है इन्होंने जो है क्या जीता है? स्वर्ण पदक जीता है। किस नाम क्या भी है? केनिशा योगी। कहाँ की है? आपके मुंबई की है। ओके, कहाँ पर जीता? उज्बेकिस्तान में जीता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारत के शीर्ष तैराक जिनका नाम है श्रीहरि नटराज ने कितने मीटर बैक स्ट्रोक में, बैक स्ट्रोक मतलब उल्टे उल्टे तैरकर बैक स्ट्रोक में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाने के साथ उज्बेकिस्तान ओपन चैंपियनशिप में अपना दूसरा पदक जो है हासिल किया? तो कितने मीटर की? पचास मीटर की। ओके, भारत की झिल्ली डाला विहरा ने, डाला वीरा भैया झिल्ली डाला विहरा इस प्रकार का नाम है, उज्बेकिस्तान के ताशकंद, उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में एशिया भारोत्तोलन, ओके यानी कि हैवी वेट जो है उतराते हैं, ओके चैंपियनशिप में 45 किलोग्राम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। झिल्ली डाला विहड़ा निम्न में से किस राज्य से संबंधित है या किस राज्य से रहने वाली है? ऑप्शन आएगा उड़ीसा से रहने वाली है। अगला है वाइस एडमिरल जी अशोक कुमार ने दिल्ली स्थित नौसेना केंद्र में शहीद लेफ्टिनेंट, आपको नाम बताना है, के नाम पर निर्मित एक इमारत का उद्घाटन किया है। तो आपको बताना है कि वह कौन व्यक्ति है इन जिनके नाम पर जो है इमारत बनाई गई है। कमेंट करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा ही आएगा। तो आंसर आएगा धर्मवीर सिंह सिहाग। ओके, अगला, ओके चलिए चलिए दोस्तों, अब एक और इन्फॉर्मेशन। यह वीडियो मात्र आप लोगों के लिए क्या थी, एक ट्रेलर थी। ओके, एक ट्रेलर वीडियो थी आप लोगों के लिए। इसका पार्ट टू बहुत जल्दी आएगा और अगर आपने पार्ट वन देखा है तो डेफिनेटली आप पार्ट वन पार्ट टू भी देखेंगे, क्योंकि इस वीडियो का पार्ट टू वह पार्ट टू है जिसमें आपको हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगेगा। और आपको सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात यह है कि वो एक या दो दिन में ही मिल जाएगी आप लोगों के लिए। और आपको मैं सारी वीडियो की पीडीएफ वो telegram group पर दिला दूंगा, तो आप telegram group डाउनलोड कर लेंगे। नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आप लोगों के लिए वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। Thank you for watching this video. Best of luck आपके एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।